नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के अंतर्गत मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की अच्छी खासी वैकेंसी यहां पर आई है डिप्लोमा वालों के लिए, जो कि अच्छी वैकेंसी है। तो अगर आपने डिप्लोमा किया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अच्छी वैकेंसी आ चुकी है मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर के लिए। तो चलिए इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे, क्या क्या योग्यता है, कितनी वैकेंसी है और कैसे इसका online application form fill up करना है, कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले कंप्लीट डिटेल के लिए आपको बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के Official Website पर आना होगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं। यहाँ पर नोटिस की बात कर लेते हैं तो जो सेकंड नंबर की नोटिस यहाँ पर देख सकते हैं, तीस अप्रैल दो हज़ार बीस की यहाँ पर नोटिस आ चुकी है। यहाँ पर देख सकते हैं मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की। तो कंप्लीट डिटेल के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करके इसका कंप्लीट notification download कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर कंप्लीट notification ओपन करके मैं दिखा देता हूँ। इसका नोटिफिकेशन ओपन करेंगे, आपके सामने देख सकते हैं कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर नोटिफिकेशन शुरू करने के पहले मैं बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, साथ में वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। तो चलिए देख लेते हैं कंप्लीट प्रोसेस, यहाँ पर क्या क्या डिटेल है। तो यहाँ पर डिटेल में बात करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर वैकेंसी की बात कर लेते हो तो देख सकते हैं यहाँ पर टोटल नब्बे वैकेंसी दिया गया, नब्बे वैकेंसी आपको मिल रहे हैं। यहाँ पर आपको दिया गया परिवहन विभाग बिहार के अंतर्गत मोटर यान निरीक्षक की वैकेंसी आई है, नब्बे वैकेंसी। तो चलिए यहाँ पर वैकेंसी टेबल डिटेल में आपको यहाँ पर मिल जाएगा कंप्लीट। यहाँ पर कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिवाइड है, आपको दिख जाएगा, टोटल नब्बे वैकेंसी है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है। तो नीचे आएंगे आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलने वाली लेवल सिक्स की आपको सैलरी मिलेगी, जो कि अच्छी खासी सैलरी मिलने वाली। चलिए इसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं आपको योग्यताएं क्या रखेंगे। तो योग्यता के लिए सबसे पहले आपके पास हाई स्कूल पास होने चाहिए और साथ में यहाँ पर केंद्र सरकार या राज्य सरकार द्वारा किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। या तो ऑटोमोबाइल में है तो अच्छी बात है, नहीं तो अगर ऑटोमोबाइल में नहीं है तो आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग के किसी भी ब्रांच से अगर डिप्लोमा किए तो अप्लाई कर सकते हैं। तीन वर्षीय पाठ्यक्रम के अनुसार आपका डिप्लोमा होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए इसके अलावा दोस्तों आपके पास यहाँ पर एक चीज और होना चाहिए, यहाँ पर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तो यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर गियर वाली मोटरसाइकिल का आपके पास या किसी हल्के मोटरसाइकिल चलाने का आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर बता दूं नोट में जो है यहाँ पर लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस मान्य नहीं किया जाएगा, पहले ही मैं बता देता हूं। यहाँ पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन में साफ साफ आपको बताया गया है कि जो लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस है वो मान्य नहीं किया जाएगा, आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना अनिवार्य है। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको बताया गया जो भी आपकी शैक्षिक योग्यता है आपके पास जो होना चाहिए उन्नीस छह दो हज़ार बीस के पहले का होना चाहिए, इसके बाद का यहाँ पर नहीं मान्य किया जाएगा। चलिए एज लिमिट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो एज की काउंटिंग होनी है यहाँ पर देख सकते हैं एक अगस्त 2019 से आपका एज काउंट किया जाएगा। न्यूनतम यहाँ पर 18 साल आपका होना चाहिए और अधिकतम अलग अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पर अलग अलग दिया गया, देख सकते हैं यहाँ पर। और जनरल कैंडिडेट के मेल कैंडिडेट के लिए बात करें तो सैंतीस वैकेंसी है। यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और बाकी अलग अलग कैटेगरी के लिए जो भी एज में लिमिट यहाँ पर छूट मिलेगी आप देख सकते हैं, नोटिस में आपको मिल जाएंगे। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं इसका सिलेबस क्या होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको नोटिस में इसका कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा, किस प्रकार का आपका पे, पेपर होगा, चयन प्रक्रिया क्या होगी। तो चयन प्रक्रिया में देख सकते हैं यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट होगा और इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। रिटन टेस्ट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको कंप्लीट रिटन टेस्ट बताया गया है, देख सकते हैं यहाँ पर रिटन टेस्ट में आपको कंप्लीट डिटेल यहाँ पर बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका रिटन टेस्ट होगा यहाँ पर तीन पार्टों में होगा, देख सकते हैं। सबसे पहला पार्ट जो प्रथम पार्ट है यहाँ पर 100 नंबर का आपका होगा, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा, सामान्य अध्ययन से आपका क्वेश्चन होगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको पाठ्यक्रम भी दिया गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेकेंड जो आपका द्वितीय पेपर होगा, यहाँ पर सेकेंड जो होगा आपके डिप्लोमा कोर्सेस होगा। जैसे अगर आपने आप ऑटोमोबाइल से किया है तो ऑटोमोबाइल से, या आपने मैकेनिकल के जिस ब्रांच से यहाँ पर डिप्लोमा किया है उससे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, सौ क्वेश्चन होंगे, दो घंटे का समय होगा, यहाँ पर आपको पाठ्यक्रम दिया गया है। चलिए इसके बाद नीचे आएंगे, तीसरा जो आपका पेपर होने वाला है यहाँ पर मोटर वाहन नियमावली से अंतर्गत जो भी वहां पर होता है उसका पेपर होगा। यहाँ पर सौ क्वेश्चन होंगे, सौ पूर्णांक होंगे और दो घंटे का समय आपको मिलने वाला है। सिलेबस पाठ्यक्रम आपको दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको नोट में बताया गया कि जो प्रथम पेपर और तृतीय पेपर सभी अभ्यर्थियों के लिए समान होंगे और जैसा कि द्वितीय पेपर है वो अलग अलग यहाँ पर ब्रांचेस के लिए होंगे। जैसे ऑटोमोबाइल का है तो अलग पेपर होगा और यांत्रिकी का किसी और ब्रांच है, मैकेनिकल का कोई और ब्रांच है तो उनके लिए अलग पेपर होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको निगेटिव मार्किंग नहीं है तो कोई परेशान होने की बात नहीं, यहाँ पर निगेटिव मार्किंग आपको नहीं होने वाला है। इसके बाद दोस्तों रिटन टेस्ट के बाद यहाँ पर आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, इंटरव्यू लेने के बाद आपका सिलेक्शन किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों बता दूं यहाँ पर ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो रिजर्वेशन मिलेगा उन्हीं कैंडिडेट को मिलेगा जो बिहार के यहाँ पर अस्थायी निवासी। यहाँ पर नोटिस में आपको साफ साफ बताया गया है कि जो बिहार के निवासी हैं उनको आरक्षण मिलेगा और बाकी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं किसी भी स्टेट से, लेकिन उनको यहाँ पर रिजर्वेशन नहीं मिलने वाला है। और बाकी डिटेल के लिए आप कंप्लीट प्रोसेस यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी सिलेक्शन प्रोसीजर है और सिलेबस। दोस्तों अगर सिलेबस की बात करें तो मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में अलग से बना दूंगा कंप्लीट सिलेबस का और सिलेक्शन प्रोसीजर का। बाकी यहाँ पर केवल मेन मेन जानकारी की बात करेंगे, क्या क्या मेन मेन योग्यताएं रखी गई हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर फीस पेमेंट का। तो फीस की पेमेंट कितना करना पड़ेगा, तो यहाँ पर जो जनरल कैंडिडेट है, यहाँ पर सामान्य वर्ग के विद्यार्थी हैं, उनको सात सौ पचास रुपए का पेमेंट करना पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों जो S C S T candidate जो कि बिहार के, केवल बिहार राज्य के जो S C S T candidate हैं उनको दो सौ रुपए का पेमेंट करना है। इसके अलावा दोस्तों बिहार राज्य के जो अस्थायी निवासी हैं सभी फीमेल कैंडिडेट, महिला वर्ग के अभ्यर्थियों के सभी के लिए यहाँ पर दो सौ रुपए का पेमेंट करना होगा। इसके अलावा अन्य जो अन्य राज्य के अभ्यर्थी हैं उनको सात सौ पचास रुपए का पेमेंट करना होगा, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं लेकिन सात सौ पचास रुपए का ही पेमेंट करना होगा। चलिए दोस्तों इस प्रकार यहाँ पर सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। अब चलिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं, एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होगा और कब तक रहेगा। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का जो स्टार्ट होने का डेट है यहाँ पर दिया गया, देख सकते हैं ग्यारह मई दो हज़ार बीस से आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा।
लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पर 26 मई 2020 रखा गया है। इन्हीं दोनों डेटों के बीच में आपको अप्लाई कर लेना है, कंप्लीट प्रोसेस आपको यहाँ से मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको फीस पेमेंट के जो लास्ट डेट यहाँ पर दिखाई गई एक छह दो हज़ार बीस यहाँ पर लास्ट डेट इसका रखा गया है। इसके अलावा आवेदन की जो अंतिम तिथि है यहाँ पर अप्लाई करने का, ये रजिस्ट्रेशन का डेट था, अप्लाई करने का जो अंतिम डेट है यहाँ पर नौ छः दो हज़ार बीस रखा गया है। इसके अलावा जो भी आपके डॉक्यूमेंट है और एप्लीकेशन फॉर्म को आपको स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना भी है, जो कि यहाँ पर उनतीस छः दो हज़ार बीस के पहले आपको भेज देना है। उसकी बाद में डिटेल बात करेंगे, जब इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा तो उस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कैसे इसका online application form fill up करना है और साथ में कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाकर आपको स्पीड पोस्ट और किस एड्रेस पे भेजना है, वो कंप्लीट प्रोसेस उस वीडियो में बात करेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जैसे वीडियो अपलोड हो इसकी सारी जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों इस प्रकार इससे रिलेटेड यहाँ पर मेन मेन जानकारी हमने सभी दे दिया है, लेकिन अगर आप चाहते हैं इसको फिलअप करना तो आप इसका एक बार कंप्लीट notification download करके रीड कर लीजिए, इसमें आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।